इसलम लेकुम देयर फ्रेंड दिस इस निस अनम, माइक्रो बाइलोजिस्ट एंड एंफिल स्कॉलर जी तो फ्रेंड्स मुझे कमिट्स आ रहे थे कि जी सी यू एच जिस पे मैंने एक बार वीडियो बनाई थी तो में फ्रेंड्स भी पूछ रहे थी तो वो चारे से सब के मैं आपको बताऊं कि क्या इसका प्रोसीजर है एड्मिशन का और एड्मिशन का क्राइटिरिया क्या है पास्पेपर्स वगएरा तो यहां पर एक बहुती कॉमन सी चीज होती है जिसे प्रोस्पेक्टर्स कहते हैं जो के हर यूनिवस्टी का जो है डायर्ट होता है और प्रोस्पेक्टर्स आपको यूनिवस्टी की वेबसाइट पर मिल जाएगा आप गूगल पर भी सर्च करेंगे तो वहां पर भी क्राइट करें कि क्या इसका क्राइटेरिया है तो यहां पर मैं इसका प्रोस्पेक्टर्स का आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगी जी सी उएच का और मैं आपको थोड़ा दिखा भी देती हूं कि क्या क्राइटेरिया है इनका हम ओपन कर लेते हैं हमारी प् जी तो फ्रेंट्स हमारी प्रॉस्पेक्टर्स जो है डीसी यूएज गॉर्मिंट कॉलेज यूनिवरस्टी की ओपिन हो चुकी है और यह आप देखें तो इसका फ्रेंट लुक वगएरा यहां पर दिया हुआ है मिडल में या एंड ऑंड दे मिडल जो है इसके आडमीशन के ह्वाय से काफिस होती है तो यहां पर स्टर्टिμα को घ्रॉस्पेक्टर्स हमारी यूनिवरस्टी का एक इंफो पेज हमारी जाता का क्षी स्टुकिर्ट वगईरा क्या है अड़मिशन फीजिश क्या है देन इसके लाफ़ा और भी कप साई जेटेल्स वगईरा इसमें होंगी और इसकी हालिडेंज वगईरा के हवाले सीर्टेन स्कैजूल है यहां पर दिया हुआ और सीड्स की अलोकेशन की हवारे से भी डीटेल्स हैं कि इतनी सेस् भीलबिल है यह इस में अपलाई कैसे करना है और किस तरह किसे अपलाई आप करेंगे तो यहां पर यह भी डिटेल दी वी है, कि आपने अपनी ID रिजिस्टर करनी है, देन आपने जो है, रिजिस्टर होने के बाद, GCUH का जो है, चलान लिनो, ने बता हुआ है, कि HPL में चलान फिल्टर ना है, तो यह साही डिटेल वगए है, यहां पर मेंशन है, और इसके बाद, जो है, मैं सबसे पहले यहां पर entry test का मैंने open कर लिया, तो यहां पर percentage और वेटेश देख सकते हैं, आप लोग के matriculation, intermediate और pre-entry test के जो है, मांकी इनोंने किस तरह से वेटेश लीवी है, और COVID-19 जैसे के भी last year, यही condition रही तो इसमें कुछ इस तरह की वेटेश थी, तो matriculation की वेटेश इनोंने ली है, नॉर्मल रूटीन में, 10% intermediate जो है, वो हमारे पास 40% आएगा, then pre-entry test जो है, वो 50% की यहां पर वेटेश है, इनोंने basis पताईए कि कहां से entry test जाएगा, MCQS बेस्ट होगा, और the pre-entry test बेस्ट बेस्ट ऑन सब्जेक्स स्टेडिट एच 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 तो HSC में आपने जॉन जॉन से सब्जेक्ट पढ़े हैं सारे, उनके उपर बेस्ट होगा, यानि MCQS जो होगे, वो काफी हत्तव जो हैं से रिलेट कर रहे होंगे, then यहां पर timing इनोंने बताई वी है, नेक्स्टिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है, timing to hours की होती है, जो आपक टेस्ट फिल करने का टाइम मिलेगा, MCQS के उपर, और यहां पर इनोंने जो है, यह सारे प्री मेडिकल ग्रूप के अंदर बता रहे हैं, कि जो MCQS होंगे, टोटल हंडेट कोशन्स के होंगे, और इसमें Physics, Chemistry, Biology, English, यह सारे सब्जेक्ट होंगे, then इसके इलावा, यहां पर जो है, जो बाकी के 25 कोशन्स होंगे, वो हमारी जो है, यानि कि इच सेक्शन से 25 कोशन्स आएंगे, then इसके इलावा, नीचे भी जो है, वो 100 कोशन्स का है, तो उसमें भी Physics, Chemistry, Math और English यह सारे सब्जेक्ट के आएंगे, then General Science Group के अंदर भी Physics, Computer Science, Math और English, तो यह सारे जो है, यहां पर इन्होंने बताई है कि क्या वेटेज होगी, then Arts Group का भी इन्होंने बताई है, यानि कि बेसिकली क्या है, कि आपके जो होंगे Entry Test, वो उसमें आपको दो गहेंटे का टाम दिया जाएगा, उसके अंदर सब्जेक जो है, वो आपकी च्वास के मताबिक होंगे, जैसे अगर आप प्री मेडिकल ग्रूप से हैं, तो उसकी साथ से आपको सब्जेक्ट दिये जाएंगे, then 25 कोशन बेस जो है, वो इच ग्रूप, यानि कि इच सेक्शन के 25 कोशन लिके में, लेकिन आगे हम और पढ़ लेते है कि क्या कोशन की अरेंजमेंट होगी, then यहाँ पर कुछ रूल्स वगेरा मैंशन किये हैं, कि क्या जो है, वो रूल्स होंगे, आगे आप सेमिस्टर में जब पढ़ेंगे, यानि जब आपका इड्मिशन हो जाएगा, उसके बाद आपकी जो है, वो किस तरह से CGPA बनेगी, क मैं अभी मैं आप को यह सकिप करके तो मैं आपको ले जाती हूँ, इसके एंट्वी टस्क के मॉडल पेपर की तरफ, तो एक यहाँ पर मॉडल पेपर भी नहोंने दिया हुआ होता है, एक मिनिट में जड़ा है। देख़एंगे इनने दिया हुआ हूँ अधे मॉडल पर यह कुछ इस तरह का मॉडल पेपर होता है यह देखें सेंप्ल पेपर जो है वो इस तरह से होगा तो यहां पर इन्होंने जो है कुछ डिटेर्स लिखी ही है वन पेज प्रिंटेट आंसर शीर्ड इस प्रोवाइटे तो आंसर दो कुश्यंज यूज ऑनली बॉल पैन ब्लैक ब्लू टुशेट तो फिल दा सेर्किल और मेरे श्याल में यह चीज़े जो है महीं पर मिल जाती ह यह नहीं हो तो आप ले जायेगा आंसर शीर्ड और्फाइफ फाइफ सर्किल कंटेइनिंग फाइब और यानिकि फाइफ उप्शन होंगे आपके पास फाइफ सर्क्ल होंगे डिटिटिए और यह सारे जो है वो नंबिक शाब से इनसे रिलेट कर रहे होंगे और आपने एक पे जो है जो आपको सही लग रहा है यानि के अगरmember 1 है तो उसके रहाद पर क्रमापल要 ठोड यह थू यहाँ पर बार उलद हे होगा है 5 यहां पर सरुक्ल से सरुक्ल से करना है और यहाँ पर जूह है सारी डीटेल्स इन्होंने लिखी वी हैं तो इसी साथ से आपने इसको फिल करना है देन मौडल पिपर आप देखें तो किस तरह के सवाल इसमें नोने दिये हैं आपको अच्छे से समझ आजाएगा बहुत मेरे ख्याल में इतने कोई हाट सवाल नहीं होते लेकिन हाँ आपको इसको जो है वो अच्छे से अपना जो है कौल्जि साइड का जो है वो पढ़ना है और उसमें से काफी सवाल आते हैं तो फसलियापे इंग्लिश जो है वह नहोंने दीया हुआ है इंग्लिष के अंदर ब्यक अपजरी आ जाती है ज़्द दाज़दा घृमर आ जाती है और तो आपने अच्छी ग्रामर रखनी है अपनी अच्छी और इसके अलावा प्रिपोजिशन और वर्ब वगएरा यह सारी आपने अच्छे से धियान रखना है और यहां पर मैल्स के सवाल है मैल्स के मेली किस तरह की सवाल होते हैं परसंटेज के सवाल आजाते हैं आपको परसंटेज के सवाल अच्छे से धियान में याद रखने हैं बाकि आपको बहुत सारी बुक्स मिल जाएंगी एंट्री टेस्क के हवारे से जिसके इंदे बहुत पस्तिक्स औ और दूसरे सक्ष नो इंविष लियन तूछ सुवाल में बहुत ज्वहल्द ही और यह का आूज यह वारिम tomorrow की स्टोरिकल पुक्न हो गए तुछ स्टोरीकल प्लेश हो उतरsm एप सब्सक्राव कर देंच झारिक इसरो गयंड़ी सब्सक्राव समय अगर आपने computer science वाले section लिया है तो आपको computer science वाले questions भी इत्यारी देखनी होगी किस तरह के सवाल आते है यहाँ पर यह आपकी OMR sheet है यह आपको मिलेगी इसमें आपको जो है roll number wise यहाँ पर setting करनी होगी जो आपका roll number होगा यह आपको सारी guideline जो है उसी वक मिल जाएगी इंविजिलेटर signature वगएरा तो यह सारी जो है डिटेल हैं जो के आपको entry test के हवाल से मुसे पूछी की तो मैंने आपको पता दिया यह GCUH university या कोई और कोई से भी university हर university का admission prospectus जो है वो साथ में मिलता है जब आप admission form fill करेंगे तो आपको यह मेरे ख्याब में प्री में जो है साथ मिलेगा बलकि आप तो fees pay करेंगे तब आपको यह prospectus भी मिलेगा आपकी admission fees के अंदर ही तो काफी अच्छी university है I hope के आप सब जो है वो test pass कर ले महनत करें और यहां पर देखें तो इसका नक्षा भी इन्होंने थोड़ा से दिया हुआ है कि कहां पर रहे युनिवर्स्टी अगरा तो best of luck आप सब को और मेरी दुआ है कि आप अच्छे नमरों के साथ जो है वो कामियाब हो और आपके पसंद के शोबे में आपको जो है admission मिले तो यहां पर मैं वीडियो आइंड करती है मेरे चार्म को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अपना रखिए बहुत सारा ख्यार अलाहाफिस